कोरोना महामारी के कारण देश की अर्थव्यवस्था में बड़े स्तर पर असर होगा। भारत सरकार भी अब इस बात को मान रही है। वित्त मंत्रालय की तरफ से ये कहा गया है कि चालू वित्तीय वर्ष में जीडीपी कॉन्ट्रैक्शन चार दशमलव पाँच फीसदी के करीब होगा। इसका मतलब देश की जीडीपी का आकार वर्तमान आकार से चार दशमलव पाँच फीसदी घट जाएगा। देश की जीडीपी का आकार करीब दो सौ तीन लाख करोड़ रुपए का है। अप्रैल दो हज़ार बीस में जीडीपी को लेकर जो अनुमान जताया गया था उससे यह छह दशमलव चार फीसदी कम है। अप्रैल तक सरकार को उम्मीद थी कि विकास दर एक दशमलव नौ फीसदी तक रहेगी। इससे पहले I am F ने जून महीने में वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक जारी किया था। उस रिपोर्ट में यह कहा गया था कि वैश्विक अर्थव्यवस्था में दो हज़ार बीस में चार दशमलव नौ फीसदी का संकुचन होगा। अप्रैल में जताए गए अनुमान के मुताबिक यह एक दशमलव नौ फीसदी ज्यादा है। अप्रैल दो हज़ार बीस में I am F ने अनुमान जताया था कि वैश्विक अर्थव्यवस्था में तीन फीसदी की गिरावट आएगी। उस रिपोर्ट में कहा गया था कि दो हज़ार बीस में विश्व के ज्यादातर देशों की जीडीपी में गिरावट दर्ज की जाएगी। एडवांस इकोनॉमी में यह गिरावट आठ फीसदी तक संभव है। अप्रैल के मुकाबले यह एक दशमलव नौ फीसदी ज्यादा गिरावट है। इमर्जिंग इकोनॉमी के लिए गिरावट का अनुमान माइनस तीन फीसदी रखा गया था। भारत इसी कैटेगरी में आता है। वित्त मंत्रालय की ताज़ा रिपोर्ट में गिरावट का अनुमान उससे एक दशमलव पाँच फीसदी ज्यादा है। पूर्वी लद्दाख की गलवान घाटी में पंद्रह जून को हुई हिंसक झड़प के करीब तीन हफ्ते बाद एक बार फिर से चीन ने सीमा पर शांति की बात की है और भारत के साथ मिलकर सीमा क्षेत्रों के विकास की ओर बढ़ने का लक्ष्य दोहराया है। इस बार सेना के सूत्रों का भी ये कहना है कि चीनी सैनिक डिसएंगेजमेंट प्रक्रिया के तहत करीब डेढ़ किलोमीटर पीछे हट गए हैं। इस बीच चीन के विदेश मंत्री वांग यी की ओर से विस्तृत बयान जारी कर उम्मीद जताई गई है कि अब दोनों पक्ष ऐसा कोई भी कदम नहीं उठाएंगे जिससे विवाद बढ़े। सीमा विवाद को लेकर भारत के विशेष प्रतिनिधि और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ने वांग यी से रविवार को चर्चा की थी। इसके बाद चीन ने विस्तृत बयान जारी कर कहा कि इस साल चीन और भारत के बीच कूटनीतिक संबंधों की सत्तरवीं वर्षगांठ है। चीन और भारत के रिश्तों ने तमाम उतार चढ़ाव देखे हैं और आज जो विकास हुआ है उसे हासिल करना आसान नहीं है। कुवैत में प्रवासी कोटा बिल के मसौदे को मंजूरी मिल गई है। इसकी वजह से लगभग आठ लाख भारतीयों को खाड़ी देश को छोड़ना पड़ सकता है। कानून के मुताबिक देश में भारतीयों की आबादी पंद्रह प्रतिशत से ज्यादा नहीं हो सकती है। अभी वहां करीब पंद्रह लाख भारतीय रह रहे हैं। एक मीडिया रिपोर्ट में यह बात कही गई है कि कुवैत की मौजूदा कुल आबादी तिरालीस लाख है।
इसमें कुवैत की आबादी तेरह लाख है, जबकि प्रवासियों की संख्या तीस लाख है। गल्फ न्यूज की रिपोर्ट में रविवार को यह कहा गया है कि कुवैत की नेशनल असेंबली की कानूनी और विधायी समिति द्वारा बिल के मसौदे को मंजूरी मिल गई है। बिल के मुताबिक भारतीयों की संख्या कुल आबादी के पंद्रह प्रतिशत से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके कारण आठ लाख भारतीयों को कुवैत छोड़ना पड़ सकता है, क्योंकि भारतीय समुदाय की बड़ी आबादी है जो चौदह दशमलव पाँच लाख है। गल्फ न्यूज के मुताबिक कोरोना वायरस महामारी के बाद कुवैत में विदेशियों की संख्या कम करने को लेकर सांसदों और सरकारी अधिकारियों के बीच बयानबाजी जोर पकड़ता जा रहा है। पिछले महीने कुवैत के प्रधानमंत्री शेख सवा अल खालिद अल सबा ने प्रवासियों की संख्या सत्तर प्रतिशत से घटाकर आबादी का तीस प्रतिशत करने का प्रस्ताव दिया था। बीजेपी ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी को रक्षा संबंधी संसद की स्थायी समिति की बैठकों में न रहने को लेकर आड़े हाथों लिया और सोमवार को आरोप लगाया कि उनकी रुचि केवल कमीशन वाली बैठकों में होती है। बीजेपी अध्यक्ष जे पी नड्डा ने कहा कि वायनाड के सांसद रक्षा मामलों की संसद की स्थायी समिति की सभी बैठकों से गायब रहते हैं, लेकिन देश का मनोबल गिराने और सशस्त्र बलों के शौर्य पर सवाल उठाने का काम लगातार करते रहे हैं। इसके बाद कांग्रेस नेता रणदीप सिंह सुरजेवाला ने कहा कि रोज रोज अपमानजनक टिप्पणी करके आप दुर्भाव वाले बीजेपी प्रवक्ता बनते जा रहे हैं। इसके बाद उन्होंने बीजेपी अध्यक्ष से छह सवाल भी पूछे। उन्होंने यह भी आरोप लगाया कि बीजेपी और मोदी सरकार अपनी ताकत चीन के खिलाफ नहीं बल्कि देश को गुमराह करने में लगा रही है। नड्डा ने ट्वीट कर कहा कि राहुल गांधी रक्षा मामलों की संसद की स्थायी समिति की एक भी बैठक में शामिल नहीं हुए, लेकिन दुख की बात तो ये है कि वे देश का मनोबल गिराने, सशस्त्र बलों के शौर्य पर सवाल उठाने के साथ साथ वे सभी काम कर रहे हैं जो एक जिम्मेदार विपक्षी नेता को नहीं करने चाहिए।